तुलसी का पौधा लगाते समय कभी ना करें यह गलतियाँ, वरना सौभाग्य की जगह आएगा दुर्भाग्य। तुलसी का पौधा रोगों के उपचार में रामबाण होता है, तो वहीं इस पौधे को पवित्र और शुभ माना जाता है। हर हिंदू परिवार में तुलसी का पौधा अवश्य मिलेगा। मान्यता है कि सुबह के समय तुलसी के पौधे में जल देने से घर में सुख और समृद्धि का वास होता है। यही नहीं, धार्मिक अनुष्ठान और हर प्रकार की छोटी से बड़ी पूजन में तुलसी का प्रयोग किया जाता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार तुलसी का पौधा घर में होने से नकारात्मक ऊर्जा का नाश होता है, वहीं सकारात्मक ऊर्जा में वृद्धि होती है। तुलसी का पौधा तो हर कोई आसानी से लगा सकता है, लेकिन इसके लिए कुछ विशेष नियमों का पालन करना भी अनिवार्य है। यदि इन नियमों में चूक होती है तो घर में सौभाग्य की जगह दुर्भाग्य आता है। और अगर आपका भाग्य साथ नहीं दे रहा है और आपका दुर्भाग्य चल रहा है, बंद किस्मत को जगाना चाहते हैं, दुर्भाग्य को सौभाग्य में बदलना चाहते हैं, तो तुलसी का करें यह अचूक उपाय। लेकिन इस उपाय को जानने से पहले जानते हैं कुछ जरूरी नियम। घर में तुलसी का पौधा लगाने के लिए उत्तर और उत्तर पूर्व दिशा में साफ सुथरे स्थान का चयन करें। यह दिशा पानी की है, जिसकी वजह से तुलसी सभी नकारात्मक ऊर्जाओं को नष्ट करती है और घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। तुलसी का पौधा घर में लगाने के बाद में इसकी उचित देखभाल करना बहुत आवश्यक है। यदि घर में तुलसी का पौधा सूख जाए तो परिवार के सदस्यों के लिए यह दुर्भाग्य लाता है। कभी भी घर की दक्षिण पूर्व दिशा में तुलसी का पौधा ना लगाएं। इस दिशा को अग्नि की दिशा माना जाता है, इसलिए तुलसी का पौधा इस दिशा में लगाने से बचें। इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि कभी भी तुलसी का पौधा जमीन में ना लगाएं। शुभ फल के लिए हमेशा तुलसी के पौधे को गमले में ही लगाना चाहिए। तुलसी के पौधे के कई फायदे हैं और इसलिए यह आयुर्वेद और प्राकृतिक चिकित्सा में बहुत ही महत्वपूर्ण है। यह कैंसर, हृदय रोग, स्वस्थ त्वचा, धूम्रपान छोड़ने जैसी विभिन्न बीमारियों को दूर करने में मदद करता है। इतना ही नहीं, तुलसी से श्वसन संबंधित विभिन्न समस्याएं भी ठीक होती है। शांतिपूर्ण और सुखी वैवाहिक जीवन के लिए, घर में सुख और समृद्धि के लिए प्रतिदिन तुलसी का पूजन किया जाता है। तुलसी के पौधे में जल दिया जाता है। माना जाता है कि जिन घरों में तुलसी की सेवा होती है वहाँ कभी भी दरिद्रता नहीं आती है। तुलसी के पौधे को साफ जगह पर रखना चाहिए। पौधे के आसपास का क्षेत्र खुला होना चाहिए और किसी भी प्रकार का आवरण या गंदी चीज़ जैसे पोछा, झाड़ू, जूते, चप्पल आदि नहीं होने चाहिए। तुलसी वास्तु के अनुसार अच्छे प्रभाव के लिए हमेशा तुलसी के पौधे को विषम संख्या में रखें, जैसे एक, तीन या पाँच पौधे लगाएं। यदि आप बागवानी करना पसंद करते हैं तो तुलसी के पौधे के पास किसी भी प्रकार की खुरदरी या कांटेदार प्रजाति के पास ना रखें। तुलसी को ऊंचे स्थान पर रखें। घर में तुलसी के पौधे को हमेशा ऐसे चबूतरे पर रखें जो आपके घर के मूल आधार से काफ़ी ऊंचा हो, क्योंकि यह वास्तु के नियमों के अनुसार अच्छा होता है।
तुलसी के पौधे की पत्तियाँ विभिन्न जीवाणु संक्रमणों से लड़ने में मदद करती है। बुखार आने पर इसकी पत्तियाँ चाय में डालकर पीने से स्वास्थ्य लाभ मिलता है। घर पर तुलसी के पौधे के लिए वास्तु के सुझाव के अनुसार यह किसी भी हानिकारक ऊर्जा या बुरी बीमारियों से लड़ सकता है। तुलसी के पत्तों को तोड़ते समय विशेष सावधानी बरतनी चाहिए। कभी भी तुलसी के पत्तों को नाखून की मदद से नहीं तोड़ना चाहिए। तुलसी के पत्ते हल्के हाथ से तोड़ना चाहिए। बिना स्नान किए या बिना किसी वजह तुलसी के पत्तों को तोड़ने से बचें। इसके साथ ही सूर्यास्त के बाद भी तुलसी के पत्तों को तोड़ने से परहेज करना चाहिए। रविवार के दिन भी तुलसी के पत्ते को तोड़ने से परहेज करना चाहिए। साथ ही रविवार के दिन तुलसी के पौधे में जल अर्पित नहीं करना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि इस दिन तुलसी के पत्ते तोड़ने पर पूजा का फल पूरा नहीं मिलता है। दुर्भाग्य को सौभाग्य में बदलने के लिए तुलसी का करें यह अचूक उपाय। अगर आप अपनी बंद किस्मत को जगाना चाहते हैं या भाग्य को खोलना चाहते हैं तो एकादशी के दिन यह उपाय करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न हो जाएगी और दुर्भाग्य कोसों दूर चला जाएगा। इसके लिए आपको सिर्फ यह करना है कि एक मिट्टी का या फिर आटे का दीपक लें। आटे का दीपक बनाते समय ध्यान रखें कि उसमें गलती से भी नमक ना डालें। इसके बाद संध्या काल में तुलसी जी के पास आटे का दीपक जला दे और उसमें एक चुटकी हल्दी डाल दे और इस दीपक को तुलसी की जड़ में रख दे। दीपक रखते समय इस बात का खास ध्यान रखें कि तुलसी माता को गलती से भी स्पर्श ना करें। एकादशी और रविवार के दिन तुलसी माता को स्पर्श नहीं करना चाहिए। अगर आपके घर में तुलसी का पौधा नहीं है तो उस दीपक को मंदिर में भी रखकर आ सकते हैं। साथ ही दीपक रखते समय इसकी दिशा का ध्यान रखना भी बेहद ज़रूरी है। तुलसी के पौधे की जड़ में यह दीपक उत्तर दिशा में रखें। साथ ही पौधे में दीपक के साथ थोड़ा सा गुड़ भी रख दें। माना जाता है कि गुड़ भगवान विष्णु को बेहद प्रिय है और गुड़ व्यक्ति के सौभाग्य की वृद्धि करवाता है। वहीं हल्दी भी दुर्भाग्य दूर करने में मदद करेगा। ऐसा माना जाता है कि एकादशी के दिन माँ तुलसी भगवान विष्णु की सेवा में होती है। उसके साथ ही तुलसी माँ के पास बैठकर ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का कम से कम 108 बार जाप अवश्य करें और अपनी सभी समस्याओं को माँ तुलसी और भगवान विष्णु के समक्ष रखें। आटे से बने दीपक को अगले दिन गाय को खिला दे। इस दीपक को इधर उधर ना रखें। अगर आप आर्थिक समस्याओं से जूझ रहे हैं तो आपको तुलसी के उपाय करने चाहिए। आपको रोजाना सुबह तुलसी में जल चढ़ाकर उसके बाद शाम को दीपक लगाना चाहिए।
इससे धन प्राप्ति के मार्ग प्रशस्त होते हैं। साथ ही तुलसी की जड़ को लेकर चांदी के ताबीज में डालकर गले में पहनना चाहिए। यह उपाय करने से जल्दी धन संबंधी समस्याओं से छुटकारा मिलेगा और घर की आर्थिक स्थिति भी सुधरेगी। यह उपाय करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है और भक्तों पर अपनी कृपा बनाए रखती है। यदि आपकी कुंडली में किसी प्रकार का ग्रह दोष और आप परेशान हैं तो ऐसे में तुलसी की पूजा करने के बाद उसकी थोड़ी सी जड़ निकाल लीजिए। इसके बाद इसे लाल रंग के कपड़े में बांधकर या फिर चांदी के ताबीज़ में डालकर अपने बाजू में बांधें। ऐसा करने से आपको जल्द ही ग्रह दोष से छुटकारा मिलेगा। जिस ग्रह का दोष होगा वह शांत होगा। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक अगर आपको लगातार किसी काम में असफलता प्राप्त हो रही है, बनते बनते कोई काम बिगड़ रहा हो, ऐसे में थोड़ी सी तुलसी की जड़ को लेकर उसे गंगा जल से धोकर विधिवत तरीके से पूजा करनी चाहिए। इसके बाद आप तुलसी की जड़ को पीले रंग के कपड़े में बांधकर अपने पास रखें। ऐसा करने से आपको तुरंत लाभ प्राप्त होगा। इससे आपके रुके हुए सभी काम बनते चले जाएंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay, thank you everyone. ओम नमो भगवते।